Principles of Systematics module 190 mimicry. Mimicry के बारे में हमने देखा कि Mimicry की मुख्तलिफ टाइप्स हैं। इसमें एक टाइप हमने देखी बेट्सियन Mimicry. बेट्सियन Mimicry के अंदर हमने ये कहा कि एक जो प्लेटेबल स्पीशीज है वो अपना जो कलर पैटर्न है वो इस तरीके से बना लेती है कि वो एक अनप्लेटेबल स्पीशीज की तरह नजर आए। जब एक प्रीडेटर इसको देखे तो उससे ये ही लगे कि ये एक अनप्लेटेबल स्पीशीज है या ऐसी स्पीशीज है जिसका जो टेस्ट है बैड है, ताकि इसको प्रोटेक्शन मिल जाए। इसकी एग्जांपल हमने वासराय बटरफ्लाई और मोनार्च बटरफ्लाई की देखी कि जो वासराय बटरफ्लाई थी, वासराय बटरफ्लाई का जो टेस्ट है वो गुड टेस्ट होता है, जबकि जो मोनार्च है उसका जो टेस्ट है वो बैड टेस्ट है। तो वासराय बटरफ्लाई अपना जो कलर पैटर्न है वो मोनार्च बटरफ्लाई की तरह बना लेता है ताकि जब प्रीडेटर का अटैक हो तो उसको प्रोटेक्शन मिल जाए। अब जो बेट्सियन Mimicry है इसके अंदर वो स्पीशीज जो कि अपने आप को मिमिक करती है किसी दूसरी स्पीशीज के साथ, इसको हम मिमिक कहेंगे, और जिस स्पीशीज के साथ वो अपने आप को मिमिक करती है उसको मॉडल कहेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि यहां पे दो ग्रुप हैं, एक मिमिक है, मिमिक वो ग्रुप है जो कि अपने आप को किसी दूसरे स्पीशीज जैसा बनाता है, और जिस स्पीशीज जैसा मिमिक ने अपने आप को बनाया है, मिमिक किया है, इसको मॉडल कहेंगे। अब बेट्सियन Mimicry के लिए ये जरूरी है, उसकी सक्सेस के लिए ये जरूरी है कि जो नंबर ऑफ मॉडल्स हैं वो ज्यादा होने चाहिए और नंबर ऑफ मिमिक कम होने चाहिए। जब तक नंबर ऑफ मॉडल ज्यादा रहते हैं, मिमिक की तादाद कम रहती है, ये Mimicry सक्सेसफुल रहती है। लेकिन अगर ऐसा हो कि जो मिमिक है उसकी तादाद बढ़ जाए, मॉडल की तादाद कम होने लगे, तो इस सूरत में जो बेट्सियन Mimicry है इसकी सक्सेस खत्म हो जाती है और इस कंडीशन को हम Mimicry ब्रेक डाउन कहते हैं। अब मिमिक की तादाद बढ़ने से ये Mimicry क्यों फ्लॉप हो जाती है, उसकी रीजन ये है कि जब फॉर एग्जांपल हमारे पास जो मॉडल हैं उनकी तादाद हंड्रेड है और जिन ऑर्गेनिजम्स ने अपने आप को मॉडिफाई करके मॉडल जैसा बनाया है उनकी तादाद पांच है। इसका मतलब है कि टोटल एनिमल्स एक सौ पाँच हैं, उसमें से हंड्रेड बैड टेस्ट वाले हैं और उनके अंदर पांच ऐसे एनिमल हैं जो कि गुड टेस्ट वाले हैं। जब एक प्रीडेटर इस पूरे ग्रुप में से किसी एक के ऊपर अटैक करता है तो ज्यादा चांसेस ये होते हैं कि उसका अटैक ऐसे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर हो जिसका टेस्ट बैड हो, क्योंकि यहां पे बैड टेस्ट वाले जो ऑर्गेनिजम्स हैं उसकी तादाद ज्यादा है। लेकिन अगर जो मिमिक है उनकी तादाद बढ़ जाए, मिमिक सौ हो जाए और मॉडल पांच हो जाए, तो ज्यादा चांसेस हैं कि वो ऐसे एनिमल के ऊपर अटैक करें जिसका टेस्ट अच्छा हो। उस सूरत में प्रीडेटर इस ग्रुप पे अटैक करता रहेगा और इस सूरत में ये मिमिक्री फ्लॉप हो जाएगी और इस कंडीशन को हम मिमिक्री ब्रेकडाउन कहेंगे। अब जो दूसरी टाइप की मिमिक्री है इसको हम कहते हैं मुलेरियन मिमिक्री। मुलेरियन मिमिक्री के अंदर क्या होता है कि बहुत सारी अनप्लेटेबल स्पीशीज, बहुत सारी ऐसी स्पीशीज जिनका टेस्ट बैड है, वो म्यूचुअल एडवांटेज हासिल करने के लिए एक जैसा कलर पैटर्न अडॉप्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी इलाके के अंदर पांच स्पीशीज हैं जिनका कलर पैटर्न डिफरेंट डिफरेंट है, ये प्रे स्पीशीज है। अब प्रीडेटर जब इस इलाके के अंदर आएगा उसे ये मालूम नहीं है कि इनमें से कौन सा जो प्रे है वो अच्छे टेस्ट वाला है और कौन सा प्रे ऐसा है जो बैड टेस्ट वाला है। फॉर एग्जाम्पल, ये पांचों के पांचों स्पीशीज बैड टेस्ट वाले हैं, लेकिन प्रीडेटर कम से कम हर ग्रुप के ऊपर एक अटैक जरूर करेगा ताकि उसके ऊपर फीड करने के बाद उसको ये पता चल जाए कि इनका टेस्ट अच्छा है या बुरा है। अब इस सूरत में अगर ये तमाम स्पीशीज यानी पांचों के पांचों स्पीशीज एक जैसा कलर पैटर्न अडॉप्ट कर लेती हैं तो इसका मतलब है कि अब ये एक ग्रुप बन गया। जब ये एक ग्रुप बनेगा तो प्रीडेटर जब इस ग्रुप के ऊपर अटैक करेगा तो क्योंकि ये बैड टेस्ट है तो प्रीडेटर ये लर्न कर लेगा कि ये ग्रुप बैड टेस्ट वाला है, लिहाजा इस ग्रुप के ऊपर मैंने अटैक नहीं करना। तो पहले केस के अंदर हर ग्रुप के अंदर अलग अलग अटैक हुआ, कम से कम पांच अटैक हुए, लेकिन जब इन्होंने एक जैसा कलर पैटर्न अडॉप्ट कर लिया तो एक अटैक के बाद ही प्रीडेटर को यह मालूम हो गया कि ये बैड टेस्ट वाले ऑर्गेनिज्म है। इसका मतलब है कि प्रीडेटर के जो नंबर ऑफ अटैक्स थे वो कम हो गए। इसका मतलब ये हुआ कि जो नंबर ऑफ विक्टिम्स कम हो गए, यानी ऐसी स्पीशीज जिनके ऊपर प्रीडेटर ने अटैक किया और उनको खाया वो बहुत कम हो जाती हैं, ओवरऑल ग्रुप को फायदा हो जाता है। तो इस किस्म की जो मिमिक्री है इसको मुलेरियन मिमिक्री कहते हैं।
और मुलेरियन Mimicry उस सूरत में ज़्यादा कामयाब रहती है जब जो ग्रुप है उसका साइज ज़्यादा बड़ा हो, क्योंकि बैटसन Mimicry के अंदर हमने देखा जब मिमिक की तादाद बढ़ जाती है, मॉडल की तादाद कम हो जाती है, तो वो ग्रुप, वो Mimicry फ्लॉप हो जाती है। लेकिन मुलेरियन Mimicry के अंदर हमने देखा कि मुलेरियन Mimicry के अंदर ये उस वक्त ज़्यादा कामयाब रहती है जितना ग्रुप ज़्यादा बड़ा हो। जितना ग्रुप ज़्यादा बड़ा होगा उतना इनको म्यूचुअल एडवांटेज भी ज़्यादा होगा।